दो बातें हैं मोटी मोटी, सबको इज्जत सबको रोटी। दो बातें हैं मोटी मोटी, सबको इज्जत सबको रोटी।
इस वक्त हम MadhyaPradesh के अमरपाटन विधानसभा क्षेत्र में हैं और हमारे साथ है People's Party of India Democratic के प्रत्याशी, जो एक युवा प्रत्याशी है। हम इस प्रत्याशी से आपको रूबरू कराते हैं। सर, आपका पूरा नाम?
मेरा नाम AkhileshKumarPrajapati है और मैं अमरपाटन विधानसभा से प्रत्याशी हूँ, People's Party of India Democratic से।
अ, सर, आपने पीपल्स पार्टी ऑफ इंडिया को ही क्यों चुना? इतनी सारी पार्टियां, तमाम पार्टियां चुनाव लड़ रही है, आपने इसी पार्टी से क्यों चुनाव लड़ने का सोचा?
People's Party of India Democratic से इसलिए मैंने चुना, मैं अदर पार्टियों को भी मैं देखा, मैंने जैसे पहले बीएसपी को भी देखा, कांग्रेस को भी देखा, बीजेपी को भी देखा और तरह तरह राज्य जो पार्टियां हैं इनमें केवल एक लोग ही महान होते हैं, है ना। व्यक्ति विशेष में इसमें उसके लिए वो नहीं दी जाती है। जो People's Party of India Democratic है, इसमें 200 लोगों की कमेटी होती है, उस कमेटी द्वारा निर्णय लिया जाता है कि पार्टी में कौन राष्ट्रीय अध्यक्ष बनेगा, कौन प्रदेश अध्यक्ष बनेगा, कौन जिला अध्यक्ष बनेगा। और जो अदर जो पार्टियां हैं उनमें केवल एक व्यक्ति निर्णय लेता है कि हमारा भाई होगा, हमारा भतीजा होगा, और परिवारवाद की पार्टी चलती है, कुछ तो अपने लोगों के लिए, स्वार्थ के लिए होती है। इसलिए मैंने People's Party of India Democratic को ही चुना, इसमें हर लोग अपने अधिकारी हो सकते हैं।
आपकी पार्टी के क्या मेन मुद्दे हैं, किन मुद्दों को लेकर आपकी पार्टी MadhyaPradesh में चुनाव लड़ रही है?
हमारे पार्टी के मुख्य मुद्दे जो हैं वो <clears throat> शिक्षा को लेके है, स्वास्थ्य को लेके है, रोजगार को लेके है। आज समस्या युवाओं की नहीं, केवल देश के जितने भी लोग हैं सभी लोग पीड़ित हैं। कोई शिक्षा को लेके है, कोई स्वास्थ्य को लेके है, कोई रोजगार को लेके है और तरह तरह के और मुद्दे। शिक्षा के देख लिए आज गांवों में चले जाइए, केवल वहां आप जाएंगे तो बच्चे केवल दलिया खाने जाते हैं, ना कि वो विद्यालय में पढ़ाई होती है। शासकीय विद्या, शासकीय हॉस्पिटलों में आप जाएंगे तो वहाँ देखेंगे कि केवल शासकीय हॉस्पिटलों में दवा के नाम पर कुछ पैरासीटामोल दी जाती है, अदर थोड़ा और दवा दी जाती है। उसके बगैर अगर दूसरी दवा अगर लेना हो तो आपको बाहर हॉस्पिटल से लिखा जाएगा कि आप बाहर जाइए, आपको ये दवा बाहर मिलेगी। और जो नेता होते हैं, मंत्री होते हैं, कलेक्टर होते हैं, वो जाते हैं प्राइवेट हॉस्पिटलों में दवा कराने। इसलिए हम ये मुद्दा चला रहे हैं कि हमारे देश में सभी चीज़ों का राष्ट्रीयकरण होना चाहिए, पुनः से राष्ट्रीयकरण होना चाहिए। जहाँ कलेक्टर की दवा हो वहाँ एक गरीब व्यक्ति का भी दवा हो, तभी सुटेबल तरीके से वो हो सकता है और हर व्यक्ति न्याय पा सकता है। हर व्यक्ति दवा के लिए वो मरेगा नहीं दवा से, उसके लिए दवा का इंतज़ाम किया जाएगा। ऐसा है हमारे पार्टी का मुख्य बिंदु जो है ये है कि गरीब को भी वही सुविधा मिलनी चाहिए, कलेक्टर को भी वही सुविधा मिलनी चाहिए, चपरासी को भी वही सुविधा मिलनी चाहिए और जो गांव का एक पिछले पायदान पर खड़ा व्यक्ति वो भी वही सुविधा पाए। ये पार्टी के हमारे मुख्य बिंदु हैं।
आप इतनी कम उम्र के प्रत्याशी और आपको कैसा अनुभव हो रहा है? आप एक प्रत्याशी हो, आपको तो पढ़ना लिखना चाहिए, ऐसा लोग बोल रहे हैं फील्ड में, तो अब क्या संदेश देंगे कि आप एक युवा हैं?
जी, हम कम उम्र के हैं, ये सही बात है। आज हमारी उम्र सत्ताईस वर्ष है, लेकिन जब हम समाज में निकलते हैं, अब समस्या हमारे देश में यही है। अगर साइकोलॉजी में देखा जाए तो साइकोलॉजी कहती है कि साठ साल के बाद लोगों की दो दिमाग है वो कम पड़ने लगती है। और आज जो हमारे देश चलाने वाले जो लोग हैं वो सब साठ वर्ष से ऊपर है, वो युवा अपने आप को मानते हैं।
जी
युवाओं को राजनीति में ना आने का आज जो खामियाजा जो युवा भुगत रहा है, गरीब किसान भुगत रहा है, उसकी समस्या युवाओं के राजनीति में ना आने की वजह से ही है। अगर युवा राजनीति में अगर पहले से अगर आया होता तो ये समस्या नहीं होती।
जी जी। तो आपको क्या लगता है, क्या रुझान है जिस तरीके से जनता में आप जा रहे हैं, जनता के क्या सवाल रहते हैं, आपको कैसा महसूस हो रहा है जनता की तरफ से, जनता क्या सवाल कर रही है आपसे?
जनता बिल्कुल बहुत राइट चेक, किसी के किसी भी व्यक्ति के पास हम जाते हैं, जनता कहती है आप जैसे युवाओं को ही राजनीति में आना चाहिए, और युवा राजनीति में जब तक नहीं आएगा तब तक ना राजनीतिक परिवर्तन होगा, ना सामाजिक परिवर्तन होगा और ना आर्थिक परिवर्तन होगा। उसमें जब तक हम राजनीतिक परिवर्तन किए बगैर हम कुछ नहीं कर सकते, जब तक युवा नहीं आएगा तब तक ये परिवर्तन होने वाला नहीं है। ऐसा
आपके सामने कांग्रेस, बीजेपी, सपा तमाम जैसे पार्टियों के प्रत्याशी है, तो उनका सामना किस तरीके से आप कर रहे हैं फील्ड में?
उनका सामना हम युवा देख के लोग खुद लाइक कर रहे हैं कि आप जो हैं तो युवाओं को, आप जैसे युवा जो आए हैं वो लोग हमसे बहुत अचंभित हैं कि ये इतनी कम उम्र में कैसे राजनीति में आ गया। वो लोग बोलते भी हैं, मुझसे तो नहीं बोले पर दूसरे लोगों से बोलते हैं कि अभी इसकी पढ़ने लिखने की उम्र है। मैंने कहा कि आप अभी साठ साल के हो, पैंसठ साल के हो, पैंतालीस साल के हो, लेकिन मैंने अपनी ग्रेजुएशन की पढ़ाई कंप्लीट भी और कानून की पढ़ाई अभी मेरी फाइनल ईयर चल रही है, और कानून की पढ़ाई के साथ साथ मैंने राजनीति का वो उठाया है, बीड़ा उठाया है कि जब तक हम हम युवाओं को राजनीति में नहीं आएंगे तब तक ये सब होने वाला नहीं। कांग्रेस बीजेपी वाले वो जानते हैं कि अगर पढ़े लिखे लोग अगर राजनीति में आए तो फिर उनकी जो है कुर्सी जो है वो जाने वाली है। इसलिए वो कहते तो कुछ नहीं, पर बाहर बाहर उनको लग रहा कि अब युवा जाग रहा है, अब समस्या होने वाली है।
जनता के क्या सवाल रहते हैं?
जनता के सवाल रहते हैं कि आपने पार्टी जो बनाई है, पार्टी कब की, तो उनको बताते हैं कि भाई ये पार्टी जो है हमारी ये नई बनी है, लेकिन पुराने लोग ही पार्टी चलाते हैं। पुराने लोग जो हमारे सूट विंग हैं, ये सभी लोगों ने पार्टी का, हमारे लोग जो हैं वो पार्टी का निर्माण किया कि हमारी राजनीतिक पार्टी अब कोई नहीं बची, जिसमें है वो परिवारवाद में है, कुछ पार्टियां हैं जो और अपने सोचे हुए व्यक्ति को दे रहे हैं। इसलिए जनता के मुद्दे जो हैं उनको हम बताते हैं कि हमारी पार्टी जो है वो राजनीतिक पार्टी है, लेकिन वो जनता के हित में काम करती है और हम शिक्षा पे, स्वास्थ्य पे, रोज़गार पे, किसानों पे हम लोग काम करने वाले हैं और करेंगे भी। अभी हमारी नई पार्टी है तो उसको हम इस्टेब्लिश कर रहे हैं सामाजिक परिवर्तन करने के लिए।
आपकी पार्टी ने MadhyaPradesh में कितने प्रत्याशी उतारे हैं और आपका चुनाव निशान क्या है?
हमारा चुनाव निशान स्कूल बैग है और पूरे MadhyaPradesh में ही स्कूल बैग ही मांगा गया है और कुछ जगह जो दूसरे व्यक्ति मांग मांग होने के वजह से कुछ जगह नहीं मिले हैं, लेकिन हर जगह स्कूल बैग ही मिले हैं, वो चुनाव आयोग द्वारा दिया गया है। और हमारे MadhyaPradesh में सत्तर से अस्सी करीब वो चुनाव उसमें मैदान में हैं, हमारे प्रत्याशी पार्टी द्वारा उतारे गए हैं।
क्या संदेश रहेगा जो आपकी विधानसभा की जनता है, अमरपाटन विधानसभा की जो जनता है, उसको क्या संदेश देना चाहेंगे हमारे चैनल के माध्यम से? एक युवा है, जिस तरीके से आप युवाओं को आज देख रहे हैं रोजगार के लिए आंदोलन कर रहा है, बहुत सारी समस्या युवाओं की हो रहा है कि युवा है और आप आज चुनाव लड़ रहे हो, तो किस तरीके से आप युवाओं को संदेश देना चाहेंगे?
युवाओं को, किसानों को, गरीबों, मजदूरों को, हम भी एक गरीब हैं, मजदूर हम भी उसी से आते हैं, तो हम ये संदेश देना चाहते हैं कि अगर मैं चुनाव लड़ा हूँ People's Party of India Democratic से, तो केवल मैं ही बस चुनाव नहीं लड़ा हूँ, उसमें हर एक युवा, किसान और मजदूर, गरीब, वो सब उनकी कीमत होनी चाहिए कि ये केवल अखिलेश बस चुनाव नहीं लड़ा है, ये हम सब मिल के उसको हाथ बटाना चाहिए और राजनीतिक क्षेत्र में उनका हाथ बटा के और हम सब लोगों को आगे आना चाहिए। ये हम संदेश देना चाहते हैं कि अगर हम लोग अगर आएंगे राजनीति में, हमारे युवा आएंगे तो उनके भविष्य के लिए ये खतरा नहीं होगा और हमारी पार्टी जो है उनके भविष्य के निर्माण में काम करेगी।
अगर आपकी पार्टी चुनकर आती है, आप विधायक बनते हो, तो किन मुद्दों को लेकर काम करोगे?
जी।
क्या मुद्दे रहेंगे आपके काम करने के?
सबसे पहला तो मुद्दा हमारा जो रहेगा वो शिक्षा के प्रति रहेगा। शिक्षा के प्रति जो आज शिक्षा जो गर्त पे जा रही है उसको सबसे पहला हम मुद्दा देंगे। इसके बाद हम उसके रोज़गार के लिए, रोज़गार की गारंटी पार्टी भी देती है और हम पार्टी से ही हैं, इसलिए मैं रोज़गार की भी गारंटी देता हूं कि रोज़गार देंगे। और स्वास्थ्य सुविधा फ्री ऑफ कास्ट स्वास्थ्य होगा और फ्री ऑफ कास्ट शिक्षा होगी, ये हमारी गारंटी है। और पार्टी की भी, ये मैं अपने स्वयं से नहीं कह सकता, पार्टी की गारंटी है कि फ्री स्वास्थ्य सुविधा और फ्री एजुकेशन। फ्री एजुकेशन तो पहले थी, लेकिन ये जो अब मनुवादी सरकारें जो हैं इनने फ्री को करके ये ख़त्म कर रही है कि गरीबों के व्यक्ति ना पढ़ सकें, इसलिए वो उसमें टैक्स भी लगाना चालू किया, जो कि भारत एक ऐसा देश है जिसे शिक्षा पे टैक्स लग रहा है, जो कि शिक्षा पे टैक्स नहीं लगना चाहिए, उसमें जीएसटी लग रही है आज। इसलिए हम ये कहेंगे कि अगर हमारे किसान, गरीब, मजदूर अगर लोग आते हैं हमारे सहयोग में, तो ये पार्टी उनके लिए शिक्षा पे टैक्स क्या, शिक्षा एकदम से निःशुल्क की जाएगी, स्वास्थ्य सुविधा निःशुल्क किया जाएगा और वो रोज़गार की गारंटी दी जाती है कि उनको रोज़गार शत प्रतिशत मिलेगा। सभी से मेरा जय भीम, जय मूल निवासी। मेरा नाम AkhileshKumarPrajapati है और मैं अमरपाटन विधानसभा से प्रत्याशी के रूप में निर्वाचित हुआ हूं, जो अमरपाटन विधानसभा से People's Party of India Democratic से, और हमारा चुनाव चिन्ह स्कूल बैग है। अभी सभी साथियों से निवेदन करता हूं कि हमारे चुनाव चिन्ह के सामने वाली बटन दबाकर आप हम सब लोगों को आशीर्वाद देने का काम करें। सभी से जय भीम, जय मूल निवासी।
MNT News Network को सब्सक्राइब करें, लाइक और फॉलो करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकॉन दबाकर जनजागृति की मुहिम में जुड़े रहें।